नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ और अंत में वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। कल हमने दो कल हमने आपके टेंथ के testbook वास्तविक संख्याएँ एक्सरसाइज एक दशमलव एक के पहले क्वेश्चन के दो क्वेश्चनों को सॉल्व किया था। आज तीसरे क्वेश्चन को मैंने देखिए यहाँ पे सॉल्व कर दिया है। आइए दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। कृपया करके क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए और किताब अधिक जानकारी के लिए किताब को देख लीजिएगा, जिसके कारण आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ पाए। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन को हम बनाते हैं। देखिए, लिख लीजिए, यूक्लिड विभाजन लेमा से किसी धनात्मक पूर्णांक ए व बी के लिए ए बराबर बी क्यू प्लस आर जहाँ जीरो से बड़ा और बराबर आर, आर से बड़ा बी, बी बराबर छः रखने पर बी बराबर जो छः रखेंगे तो हो जाएगा ए बराबर बी के जगह पर छः रख देंगे और बी क्यू प्लस आर, फिर लिखेंगे जहाँ जीरो से बड़ा हुआ बराबर आर, आर से बड़ा है बी के जगह पर छः लिख लेंगे। अब देखिए, अब आर बराबर लिख लेंगे, जीरो से छः है तो छः है तो जीरो से पाँच अंक की संख्या को लिख लेंगे, जीरो एक तीन चार पाँच। अब नीचे लिखेंगे, चूँकि हमें विषम संख्या एक तीन और पाँच की ही ज़रूरत है, इसलिए हम सिर्फ एक तीन और पाँच को ही लेंगे, क्योंकि हमें सिद्ध करना है सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में होगा कि नहीं, ये सिद्ध करना है। अब हम आगे, इसलिए अब आर बराबर लिख लेंगे एक तीन पाँच। जब अब आर के मान को पुट करेंगे, आर, आर के मान को ए क्यू ए बराबर बी क्यू प्लस आर वाले फॉर्मूला में पुट करेंगे। जब आर बराबर जीरो तो लेना नहीं है, एक, एक हो क्योंकि यहाँ पे जब आर बराबर एक तब ए बराबर सिक्स क्यू, क्योंकि बी के जगह पर सिक्स है इसलिए सिक्स क्यू प्लस वन जो एक धनात्मक, धनात्मक विषम पूर्णांक है।
जब अब आर बराबर तीन लेंगे, जब आर बराबर तीन तब ए बराबर सिक्स क्यू प्लस तीन, जो एक धनात्मक विषम पूर्णांक है। जब आर बराबर पाँच लेंगे तब ए बराबर सिक्स क्यू प्लस पाँच, ये भी एक धनात्मक विषम पूर्णांक है। देखिए हमें सिद्ध करना था six Q plus one, six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का है। अब नीचे लिखेंगे अतः धनात्मक विषम पूर्णांक six Q plus one comma six Q plus three और सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का है। सिद्ध हो गया, प्रूव। अब हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन किसी पीरियड में, किसी पीरियड में एक, हाँ अगला क्वेश्चन आप अपनी किताब से पढ़ लीजिएगा। देखिए पीरियड में कुल सदस्यों की संख्या संख्या बराबर छः सौ सोलह। अब देखिए बैंड के पीछे मार्च कर, मार्च करने वाले सदस्यों की संख्या बराबर बत्तीस है प्रश्न से, इसलिए प्रश्न से हम इसका एच सी एफ निकालेंगे। तो छः सौ सोलह को इधर रखेंगे बराबर बत्तीस, और बत्तीस से छः सौ सोलह में भाग देंगे तो उन्नीस भागफल आएगा, गुणे उन्नीस लिखेंगे और प्लस जो शेषफल होगा उसे प्लस में लिख देंगे, शेषफल अठारह होगा। अब बत्तीस को इधर लिखेंगे बराबर बत्तीस को यहाँ पे और आठ को यहाँ पे। अब आठ में बत्तीस से गुणा करने का आठ सौ के बत्तीस प्लस प्लस इसमें अब जीरो, जब तक यहाँ पे जीरो ना आ जाए तब तक निकालेंगे। अब लिखेंगे मौसा बराबर मौसा छः सौ सोलह कमा बत्तीस बराबर मौसा बत्तीस कमा आठ बराबर आठ। अतः नीचे लिखेंगे अतः मार्च, अतः मार्च कर रहे स्तंभों की अधिकतम संख्या बराबर आठ। ये क्वेश्चन बन गया। अगले क्वेश्चन की तरफ़। अगला क्वेश्चन है चार नंबर। अगला क्वेश्चन सिद्ध करने वाला है, कृपया किताब से पढ़ लीजिएगा। हमें सिद्ध करना है थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का है वर्ग उसका। देखिए चौथा क्वेश्चन लिखेंगे यूक्लिड, यूक्लिड विभाजन लेमा, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका लिख लें। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से किसी धनात्मक पूर्णांक ए व बी के लिए लिखेंगे, ए व बी के लिए। तो ए बराबर बताया था बी क्यू प्लस आर, जहाँ जहाँ ज़ीरो से बड़ा व बराबर आर, आर से बड़ा है बी, बी की बी के जगह पर तीन रखेंगे, बी बराबर तीन रखने पर अब जहाँ भी है वहाँ पे तीन रखेंगे, तीन क्यू प्लस आर, जहाँ ज़ीरो से बड़ा व बराबर है आर, आर से बड़ा है बी के जगह पर तीन रखेंगे। अब तीन से सारे छोटे अंक को जीरो से कलेक्ट कर लेंगे, हो गया। अब जब आर बराबर जीरो तब तब ए बराबर तीन क्यू प्लस जीरो बराबर तीन क्यू होगा, जो धनात्मक जो धनात्मक पूर्णांक है। फिर उसी तरह जब आर बराबर एक तब ए बराबर थ्री क्यू प्लस एक, ये इसका इसको यहाँ पर लिया, ये भी एक धनात्मक पूर्णांक है। जब आर बराबर दो तब ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू, जो भी एक धनात्मक पूर्णांक है। अब ए बराबर थ्री क्यू हो तो थ्री क्यू का वर्ग करने पर अब हम थ्री क्यू का वर्ग करेंगे तो ए बराबर थ्री क्यू का होल स्क्वायर बराबर नाइन, तीन तरीका नौ और क्यू स्क्वायर हो जाएगा। अब हम इसमें से थ्री क्यू, अब इसमें से हम थ्री कॉमन ले लेंगे तो बचेगा थ्री क्यू स्क्वायर। अब इसको लिखेंगे थ्री क्यू थ्री एम, जहाँ थ्री क्यू स्क्वायर बराबर एम, क्योंकि हमें एम का क्योंकि हमें एम के रूप में अब अब ए बराबर थ्री क्यू प्लस एक हो तो थ्री क्यू प्लस एक का वर्ग करने पर ए बराबर थ्री क्यू प्लस एक का होल स्क्वायर निकालेंगे। जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर निकालते हैं, A square plus B square plus two A B, या इसे ऐसे भी लिखते हैं A square plus two A B plus B square. तो ये थ्री क्यू का whole square plus two into three Q into one plus ए का होल स्क्वायर। तो ये हो गया नौ क्यू स्क्वायर प्लस छः क्यू प्लस वन। तो इसमें से तीन कॉमन ले लेंगे, तीन लेंगे कॉमन तो three Q square plus two Q और एक को ऐसे ही छोड़ देंगे क्योंकि हमें थ्री एम प्लस वन के रूप में सिद्ध करना है, इसलिए इसलिए थ्री एम प्लस वन जहाँ three Q square plus two Q बराबर एम। अब ए बराबर थ्री, इतना ही सिद्ध करना है शायद हमको। अब नीचे लिखेंगे, इसको काट दीजिए, इतना सिद्ध है। अतः धनात्मक पूर्णांक पूर्णांक का वर्ग three M comma three M plus one के रूप का होता है। अब हमारे एक्सरसाइज के आखिरी क्वेश्चन पांचवा, कृपया करके किताब में से पढ़ लीजिएगा, सिर्फ हम आंसर बता रहे हैं। लिखिए, यूक्लिड विभाजन, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से का से धनात्मक पूर्णांक ए व बी के लिए ए बराबर बी, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, जहाँ जीरो से बड़ा और बराबर है आर, आर से बड़ा है बी। बी के जगह पर तीन रखेंगे क्योंकि नौ रखेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए बी के जगह पर तीन रखेंगे। बी के जगह तीन रखने पर जहाँ जहाँ पर बी है वहाँ पर तीन कर देंगे। थ्री क्यू प्लस आर जहाँ जीरो से बड़ा है और बराबर है आर, आर से बड़ा है तीन।
आर बराबर तीन के नीचे की संख्या को लिख लेंगे, ज़ीरो से लेकर ज़ीरो, एक व दो। जब आर बराबर ज़ीरो तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस ज़ीरो बराबर थ्री क्यू, जो धनात्मक पूर्णांक है। नीचे लिखेंगे जब आर बराबर एक तब ए बराबर थ्री क्यू प्लस एक, जो एक धनात्मक पूर्णांक है। फिर नीचे लिखेंगे जब आर बराबर दो तब ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू, जो एक धनात्मक पूर्णांक है। जब यहाँ पे अब लिख लीजिए, अब ए बराबर थ्री क्यू, क्योंकि हमारा पहला है थ्री क्यू है, थ्री क्यू हो तो, क्योंकि हमें घन करना है, घन करके सिद्ध करना है, इसलिए हम इसका घन करेंगे। थ्री क्यू का घन करने पर, थ्री क्यू का घन करने पर, तो ए बराबर थ्री क्यू का क्यू कर लेंगे। अब थ्री क्यू का हम क्यू करेंगे तो नौ का नौ नौ अठारह, नौ थ्री सत्ताईस होगा, सत्ताईस क्यू। हम इसमें से नौ कॉमन लेंगे। जब हम इसमें से नौ कॉमन लेंगे तो हम बचेगा हमारा थ्री क्यू, थ्री क्यू का क्यू। अब नौ एम लिख लेंगे क्योंकि हमें एम के रूप में सिद्ध करना है, जहाँ थ्री क्यू का क्यू बराबर एम। और फिर लिखेंगे अब ए बराबर थ्री क्यू प्लस वन हो तो थ्री क्यू प्लस वन का घन करने पर, तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस वन का घन कर लेंगे। हमारा ये फॉर्मूला है A cube A cube A plus B का होल क्यूब पर आधारित है ये। तो हो जाता है A cube plus three A square B plus three A B A B square और हो गया प्लस थ्री और हो गया बी क्यू। तो इसको करेंगे तो हो जाएगा थ्री क्यू का whole cube whole cube plus three three cube का square into one plus three into three cube into one का होल स्क्वायर प्लस वन का क्यू कर लेंगे। अब हम करेंगे तो इसके निकालिए सत्ताईस क्यू नौ थ्री सत्ताईस, अब इसको करेंगे तो हो जाएगा तीन त्रिका नौ, नौ थ्री सत्ताईस, सत्ताईस क्यू स्क्वायर। अब इसको तीन त्रिका नौ तो यहाँ पे होगा नौ क्यू, अब एक का तो एक ही रह जाएगा। इसमें से हम नौ को कॉमन लेंगे तो नौ थ्री सत्ताईस, तीन क्यू का क्यू और प्लस नौ का नौ नौ थ्री सत्ताईस क्यू स्क्वायर और प्लस क्यू का क्यू रह जाएगा क्योंकि एक का एक रखेंगे ना रखे बाद बराबर है और प्लस एक इधर लिख लेंगे, हो जाएगा नौ एम प्लस वन जहाँ three Q Q plus three Q का स्क्वायर प्लस क्यू बराबर एम नीचे लिखेंगे। जब ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू हो तो थ्री क्यू प्लस टू का वर्ग करने पर ए बराबर वर्ग नहीं सॉरी घन करने पर ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू का होल क्यू, ये सेम ऊपर वाले इसी सूत्र पर आधारित है, इसलिए थ्री क्यू का whole cube plus three into three Q का whole square into two plus three into three Q into two का होल स्क्वायर और प्लस टू का होल क्यू। लिखेंगे इसको सत्ताईस क्यू प्लस चौवन क्यू का हो क्यू का स्क्वायर प्लस छत्तीस और क्यू और प्लस दो का चार, चार दूना आठ, नौ कॉमन ले लेंगे नौ, तो ये नौ सत्ताईस क्यू प्लस नौ, नौ के पहाड़ा में चौवन छः बार में आता है, इसलिए छः क्यू का स्क्वायर प्लस नौ चौके छत्तीस चार के, और आठ को ऐसे ही छोड़ देंगे। अब लिखेंगे नौ एम प्लस आठ जहाँ जहाँ थ्री क्यू स्क्वायर प्लस छः Q square three Q plus छः क्यू स्क्वायर और प्लस फोर क्यू बराबर एम। अब नीचे लिखेंगे अतः धनात्मक पूर्णांक का घन नौ एम कमा नौ एम प्लस वन तथा नौ एम प्लस एट के रूप का है। प्रूव्ड। चलिए आज के हमारे वीडियो में इतना ही और अगले क्वेश्चन को नेक्स्ट वीडियो में बनाएंगे।